स्टूडेंट्स, ये सुबह Times of India का आर्टिकल है। NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे हमने एक क्लिप डाल दी है, सुबह का आर्टिकल है। इसमें क्या बोल रहा है, तो जेईई मेंस की जो डेट है, जेईई मेंस की जो डेट है, ये बोल रहा है, अ, जेईई मेंस अप्रैल और मई में, ये कह रहा है शायद दो बार ही होगा, चार बार होने की जगह। और NEET के लिए बोल रहे हैं थर्ड वीक ऑफ जून से फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई तक हो सकता है। अब आपको क्या समझना है, पहली चीज ये वाला आर्टिकल हमने NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया, टेलीग्राम चैनल पे जाके इसे देख लीजिए, ठीक है। दूसरी चीज, एनटीए की तरफ से फाइनल कॉन्फर्मेशन नहीं है, तो यदि ये बोल रहे हैं, ठीक है, हो सकता है एनटीए जब बताए तो डिफरेंट हो, पर मैंने जो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस देखा है उसमें देखा है कि Times of India में जनरली जो रिपोर्ट होती है इनके कुछ अजीब से विश्वस्त सूत्र हैं, ठीक है। आप हद इस बात की देखिए कि इन्होंने कुछ कुछ डेटा जो पब्लिश किया था, पिछले बार 700 के ऊपर इतने लोग के थे, इस बार इतने लोग के हैं। हर एक स्टेट में, अ, एक जर्नलिस्ट है, अ, मिस्टर मानस प्रतिम, अ, ट्विटर पे, वो जो डेटा दे रहे थे एनटीए ने आज तक पब्लिश नहीं किया है, एनटीए ने आज तक वो डेटा पब्लिश नहीं किया है। तो ये बहुत पुराना न्यूज़पेपर है, शायद इनकी बातें ठीक होती है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, आपने तैयारी की है, आप जीरो लेवल पे नहीं है, ठीक है। और आप जीरो लेवल पे हैं तो आप जानते हैं कि आपने क्यों तैयारी नहीं की, आप तैयारी चालू कर सकते हैं, ठीक है। पर मैंने जो कल बताया था, आपको यह फोकस करना है साढ़े चार महीने। देखिए टारगेट ऐसे सोच लीजिए कि जून एंड तक बिल्कुल रेडी हो जाऊंगा, अभी डेट आ जाएगी, मैक्सिमम एक महीने में डेट आ जाएगी, पर आप अपने दिमाग में यदि आपको प्लान करना है, उसके बाद जून एंड के बाद जितनी जाए आपके लिए बोनस है, पर आप अपने दिमाग में यह बैठा लीजिए, मैं हमारे स्टूडेंट्स को यह रेकमेंड कर रहा हूं, आप जून एंड का फोकस कर लीजिए। यदि आप हमारी Test Series का शेड्यूल देखेंगे, Test Series शेड्यूल हमने उसे जून एंड के हिसाब से कर दिया, ठीक है, जून एंड। यदि आप हमारा जो live short duration revision course चल रहा है वो भी जून एंड के अराउंड अलाइंड है, तो आप अपनी तैयारी जून एंड के अराउंड अलाइन कर सकते हैं। ये दोनों शेड्यूल हमने NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया, ठीक है। टारगेट क्या होना चाहिए, 135 दिन है, कम से कम 1350 घंटे पढ़ा जा सकता है, हर रोज 10 घंटे। सुनने में आसान लगता है, इसको इंप्लीमेंट करना डिसिप्लिन चाहेगा, और आप खुद को ये चीज देना चाहते हैं, आपको देना है, आप डिजर्व करते हैं, क्योंकि आपको एक टफ कंपेटिटिव एग्जाम NEET, जो बहुत ज्यादा लोग बैठते हैं, जिसके अंदर एग्जाम मुश्किल नहीं है पर चीजों को भूल जाने का डर होता है, तो अच्छी तरह रिवीजन करना जरूरी है, ठीक है। चार चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज जैसे मैंने बताया 10 से 12 घंटे की पढ़ाई।
थ्योरी और क्वेश्चन प्रैक्टिस के बीच में बैलेंस रखना है। जैसे आप हमारा Revision Course भी देखेंगे, हम सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक 3 घंटे की थ्योरी क्लास कराते हैं और उसके बाद आपको Homework देते हैं, वो भी करीब 3 घंटे का होता है। तो ये बैलेंस मेंटेन करना है, 50-50 के हिसाब से सोच सकते हैं। वीकली मॉक टेस्ट देना, यदि आपको NEETprep की Test Series का शेड्यूल चाहिए, करीब 8 टेस्ट हुए हैं अभी 30 में से, ठीक है, हर हफ्ते टेस्ट है, टेस्ट दीजिए और एक शेड्यूल फॉलो करिए। आप चाहे तो शेड्यूल, ये हमारा जो Short Duration Revision Course है इसका शेड्यूल फॉलो कर सकते हैं, या अपना शेड्यूल बना लीजिए, फर्क नहीं पड़ता। पर इंपॉर्टेंट चीज ये है, मेरा रिकमेंडेशन ये है, डेट के हिसाब से आप ये सोच के चलिए कि शायद जून एंड में हो जाएगा, पोस्टपोन होता है, एनटीए जो भी फाइनल कॉन्फर्मेशन देता है उसके हिसाब से आप उसे पुश आउट कर दीजिएगा। पर अभी मेरे हिसाब से ये सोच के चलिए एंड अच्छी तरह पढ़ाई करिए, पैनिक होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। किसी दिन तो एग्जाम की डेट आनी थी, अब वो फाइनल काउंटडाउन आपकी चालू हो गई है। मैक्सिमम एफर्ट डालिए, बिल्कुल परेशान मत होइए। हम लोग अपनी तरफ से आपको रेगुलरली मोटिवेट, गाइड और पढ़ाते रहेंगे और आप अपनी तरफ से पढ़ते रहिए। अभी भी काफी ज्यादा टाइम बाकी है, मैं आपको यह बोलने की कोशिश कर रहा हूं, अभी भी काफी ज्यादा टाइम बाकी है। यदि पूरी NEET की तैयारी 2500 घंटे की होती है और यदि आपके पास 135 दिन यानी 1350 घंटे बचे हैं, अभी भी काफी ज्यादा टाइम बाकी है। Best of luck to all of you, लगे रहिए और हम रेगुलरली आपको अपडेट करते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे एग्जाम के दिन तक। ठीक है बच्चों।